हेलो दोस्तो आज इस विडियोम बताएंगे कि यह जो LCD पैनेल है और यह जो आलमारी है इसमें कितना पलाई और कितना खर्च हुआ है Software ऑज आज हम इस विडियोम बताएंगे कि कीतना खर्च हुआ है और इसमें पलाई जो लगा है 8.8 mm और 6 mm का पलाई लगा है और इसके अंदर 4 पलाई 8.8 mm और 2 पलाई लगा है जो 6 mm का और इसमें जो देख रहे हैं ये जो पला लगा है ये पला के अंदर जो कबजा है जो ये L विहारी ये कबजा लगा है और ये सम में L भी हरी कबजा लगा गया है और ड्रोर भी नीचे तीन ड्रोर है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं तो देख रहे हैं इसके अंदर भी ये पला लगा हुआ है और इसमें जो पला लगा है वो भी जो है SDMR है जैसे ये जो है पलाई ये अलग होता है और ये जो पलाई जो लगा है डोर में ये अलग पलाई जैसे कमर्सिय पलाई और ये SDMR पलाई दोनों मिक्स करके लगाया गुए है और जो उपर है और नीचे जो है वो 6 mm वाला है और इ तो ये LCD पाइनल बनाने में शिरफ इसका लकड़ी का कीमत जो पलाई बोर्ड है इसका और फेविकोल कील का जो कीमत लगा है वो 8000-9000 रुपया तक बैठा है और मिस्तिरी खर छोर कर और इसका जो साइज है ये 7x7 का LCD पाइनल है और अब हम इस अलमारी के बताएंगे कि इसमें कितना पलाई लगा है HDMR और कितना लगा है 18mm वाला जो कमर्सियल पलाई है वो भी 18mm के है और 6mm का भी पलाई जो लगा है इसके अंदर जो हम से लेटिंग ये खोल के दिखा रहे है आपको ये जो पीछे का जो पलाई है जिस प आपको 18mm का पलाई है और दराज में भी जो भी पलाई लगा है 18mm और नीचे का साइड में 6mm लगा है और देख रहे हैं इस लेटिंग वाला जो पलाई लगा है इसमें तीन पलाई लगा है और जो नीचे दराज था उसमें आधा पलाई लग गया है जो HDMR ये पलाई ये है 18 mm का पलाई है आपको इससे भी पतला चाहिए 14 mm 12 mm वह भी आपको पलाई मिल जाएगा और इसका साइज बता है अलमारी को तो यह 12 फिट चोड़ा और 12 फिट लंबा है और इसमें टोटल जो पलाई कितना लगा इस अलमारी में जैसे 12 फिट 4 बारा फिट लंबा है तो इसमें और ये सारे तिन पलाई लगा है तो टोटल पलाई में खर्च कितना है तो ये 20 जृशी सवीजा रुक्या इस अलमारी को बनाने में खर्च हुआ है और इसी में फैवी कॉल खील सारा उसी में आया है सिर्फ मिस्तिरी खर्च छोड़ कर हम बता रहें आपको तो यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताए और आपको ऐसा ही वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब क कमेंट करें और बेल आइकन प्रेस कर दें उससे क्या होगा ऐसा ही वीडियो अगर कोई भी अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुचेगा तिस वीडियो को समाप्त करते हैं फिर मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में